पहली बार बड़े परदे पर सल्मान खान के साथ नजर आएंगी शेहनाज गिल कभी इत कभी दिवाली फिल्म के जरीए करने जा रही है बॉलिवुड में डेब्यू सल्मान खान इन दिनों अपने आने वाली फिल्म कभी इत कभी दिवाली को लेकर काफी चर्चे में है ये फिल्म की शूटिंग जल्द ही शुरू होने वाली है प्री प्रोडक्शन वर्क शुरू हो गया है बता जा रहा है कि ये फिल्म की शूटिंग सल्मान खान के पनवेल फार्म हाउस से शुरू होगी और फिर आगे कई अलग-अलग लोकेशन्स पर शूट होने वाली है बता दे कि सल्मान खान की ये फिल्म में लीड रोल में पूजा हेगडे और आयूश शर्मा भी नज़र आने वाले हैं लेकिन अब इस लिस्ट में एक और नाम जुड़ गया है और वो नाम है बिग बॉस की सबसे चहेती कंटेस्टिंट शेहनाज गिल का आ रही रिपोर्ट के मताबक शेहनाज गिल सल्मान खान की कभी ईद कभी दिवाली फिल्म के जरिये बॉलिवुड में डेब्यू करने जा रही है हाला कि शेहनास पंजाबी फिल्मों में नजर आ चुकी है लेकिन बॉलिवुड में सल्मान खान की फिल्म कभी एद कभी दिवाली में नजर आ सकती है रिपोर्ट में बताया गया है कि शहनास गिल सल्मान खान की नहीं बलकि आयूश शर्मा की लीरिंग लीडी बनने वाली है आयूश शर्मा सल्मान खान के साथ कुछ महीने पहले रिलीज हुई अंतिम फिल्म में नजर आए थे और अब एक बार फिर से साले जीजा की जोड़ी परदे पर आने वाली है तो दोस्तो आप कितने एक्साइटेड हो शहनास गिल को सल्मान खान की कभी एद कभी दिवाली फिल्म में देखने के लिए हमें कॉमेंट कर जरूर बताएं नहीं इस अपको इदर से आने अपको इदर से अपर देखने की नलाट्य में सेंटर अपर बहुत क्यूट लग रहे हो पास की टाइड वालतर है अरे नहीं मैं इदर से इदर से इदर से इदर